हे गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो डेफिनेटली गाइस, आज का हमारा टॉपिक है कि gas को हम, हमें कब ठीक करवा लेना चाहिए गाइस। तो ये हमारा टॉपिक है और हम लोगों ने भी हमारी gas, जो हमारी घर की gas है, किचन gas है, वैसे हमारे यहाँ पे बहुत ही ध्यान रखा जाता है गाइस। हमारे यहाँ पे gas में काम करते ही मम्मी और पापा ने पहले से ही ये नियम बनाया हुआ है हमारे घर में कि हम लोग सिलेंडर पैसे बंद करते हैं, चाय बनाते ही और खाना बनाते ही। तो कई बार हम लोग मम्मी तो मैंने कई बार कहीं और भी जिक्र किया इस बात का, मैंने कहा हम लोग के यहाँ पे ऐसे करते हैं, तो कुछ लोगों ने बोला कि रेगुलेटर ख़राब हो जाए इसका, तो ऐसे तो रेगुलेटर ख़राब हो जाएगा। तो मम्मी पापा कहते हैं कि नो, रेगुलेटर ख़राब हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप ऐसी हैबिट बना लोगे तो हमेशा खुश रहोगे। तो बहुत बार मुझे महसूस होता है कि हाँ, मम्मी पापा की जो हैबिट है वो घर के जो नियम इन्होंने पहले से बनाए हुए हैं पापा ने खासकर, तो वो हमेशा ही हमारे लिए अच्छे साबित होंगे और बहुत ही अच्छे नियम होते हैं। पहले पहले हमें थोड़े डिफ़िकल्ट लगते हैं, लेकिन वो एक्चुअली बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे लिए। तो guys, welcome to multi talented Chhavi Chaudhary vlogs. स्वागत है आप सभी का फिर से छवि के vlogs में। और ये मेरा आज का लुक है, मैंने अभी अभी रील बनाई है और तो मैंने आज हनुमान जी के भजन पर रील बनाई है और काफ़ी अच्छी उसकी। और मैंने ये येलो सीट के नीचे एक स्कर्ट प्लाजो पहना है और यहाँ हमारे यहाँ पर gas ठीक करने के लिए हमने घर पर ही बुला दिया है, क्योंकि सर्विस के लिए बाहर लेके जाना it is difficult for पापा। आजकल पापा को थोड़ा डिफ़िकल्ट लगने लगा है कुछ बड़े-बड़े काम करने में, अदरवाइज़ पापा हमारे अब भी बहुत ही सारा काम करते हैं और बहुत ही अच्छा मार्केट का काम करते हैं। तो गाइज़ मैं हमने यहाँ पर ही पापा ने बुला लिया था सर्विस वाले को, gas की सर्विस वाले को। और तो हमारा यहाँ पे क्या था एक्चुअली, डेफिनेटली जैसे मैंने आपको रूल्स बताए, हमारे यहाँ पर दिक्कत तो कुछ नहीं है गाइज़ चूल्हे में, लेकिन एक्चुअली दो चूल्हे हमारे जो बड़े वाले आगे वाले चूल्हे थे, एज़ you know हमारे यहाँ पर चार चूल्हों का हमारे यहाँ पर ये है gashchula. तो इसने बहुत ही अच्छा बताया कि आपका जो चूल्हा है बहुत ही अच्छा है, पानीपत से आगे नीचे यहाँ पर कभी भी मतलब कहीं भी ये चूल्हा नहीं मिलता, पानीपत में ही मिलता है। हमने कहा हमने तो shamli में से ही लिया है, सैमसंग जो पापा के स्टूडेंट का शोरूम है तो वहीं से लिया है, सैमसंग शोरूम से। तो कहने लगे वेरी गुड, बहुत अच्छा है ये। तो हमारे प्रशांत जी की ही चॉइस है ये। और तो जो ये चूल्हा है गाइस, तो मैं बता रही थी आपको इसमें दिक्कत क्या है। एक्चुअली जो दो चूल्हे आगे के हैं तो वो थोड़े से लो चल रहे हैं, लो फ्लेम वो दे रहे थे। तो इन्होंने बताया कि इस तरह की दिक्कतें एक्चुअली किसी और वजह से नहीं, मैं हम पूरा टोटली सफाई रखते हैं, हम रेगुलेटर से बंद करते हैं। तो कहने लगे कि आप पूरा अच्छी तरह से कर रहे हो, लेकिन ऐसा हो जाता है, वो gas की इम्प्योरिटीज़ से भी होता है। gas सिलेंडर में जो हमारी gas के अंदर इम्प्योरिटीज़ मिलकर आती है, उसके साथ में मिलावट होके आती है। तो जैसे मैंने एक दिन एक्चुअली इनको बताया भी था कि एक दिन क्या हुआ कि हमारे यहाँ पर जब gas ख़त्म हो गई, सिलेंडर का जब gas ख़त्म हो गई तो बहुत ही रेड कलर की फ्लेम उसमें से निकल रही थी। और फिर जब दूसरा सिलेंडर लगाया तब मैंने देखा बहुत ही लो स्पीड कर दे रहा है वो। तो उससे होता एक्चुअली ये था कि साइड के चूल्हे से जो मैं रोटी बनाती हूँ तो उससे जो रोटी हम, हमारा तवा, क्योंकि पापा ने बहुत ही हैवी वाला, बहुत ही अच्छे वाला तवा हमारी हम यूज़ करते हैं, पापा ने लाया हुआ है वो पहले से ही, तो बहुत ही साल हो गए लेकिन अभी भी वो एक्चुअली बहुत ही भारी है, जाने कितने किलो का होगा। तो वो एक्चुअली जो चूल्हा है तो वो बहुत ही कम, और मेरी रोटी बनाने की स्पीड बहुत ही तेज़ है और gas एक्चुअली लो है। तो रोटियाँ, क्योंकि मैं जब रोटी बनाती हूँ तवा खाली ही नहीं रखती हूँ, तो मतलब जितनी जल्दी स्पीड में बनाती हूँ, और सेकने में अगर मैं उसी चूल्हे पे सेक रही हूँ और उसी चूल्हे पे तवा को वैसे भी सेक रही हूँ, मतलब चिमटे वाली से सेक रही हूँ, तो उससे क्या होता था कि रोटियाँ थोड़ी सी टाइट रह जाती थी। तो गाइज़ ये दिक्कत मैं कई दिनों से फेस कर रही थी और मम्मी को एक्चुअली कई बार खाने में दिक्कत होती थी, कहती थी कि आटा पहले बनाया कर, ये कर वो कर। तो मैंने कहा हाँ हाँ मम्मी मैं कर तो रही हूँ, लेकिन फिर भी रोटियाँ कई बार टाइट हो जाती थी। तो उससे मैं बोलती थी, मैंने कहा मम्मी ये ना एक्चुअली हमारा जो gas चूल्हा है वो बहुत ही कम स्पीड का चल रहा है आजकल, तो इसीलिए। तो कई दिनों से पापा इस तलाश में थे कि हम इसको ठीक कराएंगे। तो गाइस इधर अभिराज और युवराज नीचे मैंने खेलने के लिए भेज दिया, क्योंकि इधर सिलेंडर और gas चूल्हे वाला आ रहा है। तो यु अभिराज की भी अपनी स्टोरीज़ चालू थी, कहने लगा कि gas को चोट लग गई है, gas को चोट लगा, gas को दवाई लगा दो। तो ऐसा कुछ वो अपनी भी स्टोरी बना रहा था gas चूल्हे की साथ। और ये मैंने बाहर सड़क पर खेल देख खेलने के लिए भेज दिया। और यहाँ जैसे कि आपको पता है बंद गली है, तो यहाँ ही they are safe. और तो गाइज़ मैं इनको यहाँ से देख रही हूँ और यहाँ से इनकी वीडियो बना रही हूँ और इनकी इनको देख भी रही हूँ। तो यहाँ पर मम्मी देख रही है gas वाले को कि वो कैसे साफ़ कर रहा है। तो मम्मी बार बार उसको गाइड भी कर रही थी कि यहाँ से रह गया, ये ठीक कर और वो ठीक कर। तो मम्मी पापा जब भी कोई मिस्त्री या फिर मैकेनिक हमारे यहाँ पर किसी भी तरह का आता है तो ये लोग ये लोग बैठ के अपनी देख रेख में ही हर काम को कराते हैं गाइज़। तो ये मिस्त्री अच्छा था और अच्छा इसने काम किया। तो बात ये थी गाइज़ कि हमें हमेशा क्या है कि ये gas को हमेशा हमें अगर 10 साल की गारंटी हमारी इस gas की आई है तो हमें उससे पहले ही इसकी सफाई करवा लेनी चाहिए। हम अपने gas और पाइप की तो रूटीन में हमें सफाई करवा, हमें चेक करवा लेना चाहिए और ख़ुद भी हमें उसको चेक करना चाहिए गाइज़। मम्मी पापा की जो हैबिट है वो हमारी मम्मी खासकर, पापा की भी नहीं बोलती क्योंकि किचन तो मम्मी का ही काम है और मेरा भी, तो मैं अपना भी नहीं बोल रही हूँ, लेकिन मम्मी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से, क्योंकि मुझे एक्चुअली ज़रूरत ही नहीं पड़ती, हर पाइप नीचे भी gas है हमारी, जो पुरानी gas है हमने नीचे हमने नीचे भी रखी हुई है, क्योंकि कई बार गर्म पानी या चाय बनानी पड़ जाती है नीचे शाम को मम्मी पापा की हेल्थ या फिर दूध वगैरह के लिए। तो मम्मी कहती है कि ये छोटा बच्चा है तू बार बार नीचे मत आ, तो दूध दे देना, तो मैं अपने आप ही करके दे दूँगी। तो नीचे भी gas है तो और ऊपर भी gas है, और दोनों के ही जो पाइप है मम्मी रेगुलर चेक करती रहती है और बहुत ही एहतियात, गर्म चीज़ें, गर्म तवा gas के पाइप के पास नहीं रखने देती। तो इतनी चीज़ें बहुत ही अच्छा ध्यान रखती है मम्मी और मुझे भी ऐसे ही गाइड करती रहती है। तो यहाँ पर हमारी जो फ्लेम है वो ठीक हो चुकी है और इन्होंने ठीक करके चेक करके, और बहुत ही हाई फ्लेम अब आ गई थी, तो इन्होंने अंदर से कुछ थोड़ी बहुत चेंज भी किया है, एक दो चीज़ें, और फाइनली हमारी gas की जो लो है बहुत ही हाई फाई स्पीड की हो चुकी है। और जब मैंने रोटी बना के दी थी शाम को पापा को और सुबह को दिन में आज, तो बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी आई थी, क्योंकि तवा हो गया था, तवा बहुत ही अच्छे से गर्म हो रहा था और अच्छे से रोटी सिक रही थी। तो रोटियों पे भी बहुत फ़र्क पड़ता है गाइज़, जो हमारी फ्लेम होती है उससे। और तो आप देख सकते हैं मम्मी देख रेख में अपनी ये सब करा रही है और फाइनली हमारी gas हो चुकी है गाइस। तो मैं आपको भी ये एडवाइस दूँगी कि आप समय समय पर अपनी gas को चेक करवाते रहे, सफाई करवाते रहे। तो गाइस मेरा आप सबको भी यही एडवाइस है कि हम सबको भी घर में ऐसे ही नियम बनाने चाहिए कि हम समय समय पर रेगुलेटर से gas को बंद करें और जब सिलेंडर घर में आता है तो उसको चेक करके ही अंदर आने दे और सब पाइप को हम रेगुलर चेक करें और समय समय पर gas की सफाई करवाते रहें। तो अगर ऐसे नियम घर में बनेंगे, तो अगर आपने आपके बड़ों ने नियम नहीं बनाए हैं गाइज़, मैं आपको एडवाइस देना चाहूँगी कि आप अब क्यों देर कर रहे हो, क्यों आप नियम नहीं बना रहे हो, तो आप अब नियम बना सकते हो और अपने आने वाली पीढ़ी को सेव कर सकते हो गाइज़। तो मिलते हैं ऐसी ही वीडियो के साथ नेक्स्ट vlog में, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Good bye, have a nice.